Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। सो, अगर आपको याद होगा पिछले वीडियो में मैंने आपके साथ एक बहुत detailed road map kind of share किया था कि कैसे Deep Learning LSTM से उठ करके एलएलएम्स तक पहुंच गया। uh, वहाँ पे मैंने डिस्कस किया था कि सबसे पहले Encoder Decoder architecture आया था सीक टू सीक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, उसके बाद Attention Mechanism आया, उसके बाद ट्रांसफॉर्मर्स आए, उसके बाद फाइन ट्यूनिंग हुई और फिर बहुत सारे और एलएलएम्स आने लग गए। और फिर मैंने आपको बताया था कि हम अब एक एक करके इन सारे पार्ट्स पे फोकस करने वाले हैं। तो आज का जो वीडियो है वो इस जर्नी का स्टार्टिंग पॉइंट होने वाला है और आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे encoder decoder architecture for sequence to sequence data. So बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऑल्दो आज की डेट में ये आर्किटेक्चर्स उस तरह से यूज़ नहीं होते हैं, बट ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फाउंडेशनल बेसिक है आगे के टॉपिक समझने के लिए। सो, कल को अगर आप एलएलएम्स को बहुत अच्छे से समझना चाहते हो तो आप बस ऐसे समझो कि उस जर्नी की शुरुआत आपको इस वीडियो से करनी पड़ेगी। तो मैंने इस वीडियो को बहुत डिटेल में बनाया है, आ, पेपर जो है ओरिजिनल उसके बहुत क्लोज रखा है और कोशिश की है कि इस तरीके से समझाऊं कि आप वीडियो के बाद जा करके उस पेपर को पढ़ पाओ और आपको चीज़ें समझ में आए। तो super excited, I really hope आप भी हो। Let's start the video.
तो गाइज अगर आप इस प्लेलिस्ट में पीछे मुड़ के देखोगे ना तो आपको तीन इंपॉर्टेंट माइलस्टोन्स दिखाई देंगे। सबसे पहला माइलस्टोन तब आया था जब हमने अपना पहला चैलेंज फेस किया था, और हमारा पहला चैलेंज था टेबुलर डेटा। ऐसा डेटा जो टेबल में होता है, बहुत सिंपल सीएसवी फाइल्स, जैसे कि मैं आपको हमेशा एक एग्जांपल देता हूँ कि हमारे पास स्टूडेंट्स का डेटा है, सीजीपीए का वैल्यू है, आईक्यू का वैल्यू है, हमें पता करना है कि उनका Placement होगा या नहीं होगा, इस तरह का डेटा। जब इस तरह का डेटा हमारी लाइफ में आया था तो हमने एक Neural Network Architecture पढ़ा था जिसको हमने एएनएन बुलाया था, आर्टिफिशियल Neural Network, जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। और इसी में फिर हमने और लेयर्स ऐड करके डीप Neural Networks बनाना सीखा था। This was the first part of this playlist. फिर हमने इसको इम्प्रूव करना सीखा। बट फिर क्या हुआ कि हमारी लाइफ में सेकंड चैलेंज आया, और सेकंड चैलेंज था इमेज बेस्ड डेटा, जहां पर हमें इस तरह का टास्क दिया गया कि एक इमेज में एक एनिमल है, हमें आइडेंटिफाई करना है कि वो डॉग है या फिर कैट है। और हमने ये रियलाइज किया कि इमेजेस जो होते हैं वो पिक्सल से मिलके बने होते हैं, और pixel is nothing but a two D grid of data.
और वहां पे हमने रियलाइज किया कि ये जो टू डी स्ट्रक्चर है इसका एक मीनिंग है, एक महत्व है, और वो मीनिंग अनफॉर्चुनेटली ANN नहीं समझ पाता है। And that's when we studied CNN, convolutional neural networks. ठीक है, this was stage two of our journey. फिर आया स्टेज थ्री, जब हमारे ऊपर एक नया चैलेंज फेंका गया और वो था सीक्वेंशियल डेटा। सीक्वेंशियल डेटा मतलब एक ऐसा डेटा जहां पे सीक्वेंस का कुछ मीनिंग है, जैसे कि टेक्सचुअल डेटा या फिर टाइम सीरीज बेस्ड डेटा। अब इस तरह के डेटा में हमने रियलाइज किया कि जो सीक्वेंस है, जो ऑर्डर है, उसका एक महत्व है, उसका एक इंपॉर्टेंस है। एंड अनफॉर्चुनेटली ANN और CNN उस इंपॉर्टेंस को डिकोड नहीं कर पा रहे थे। And that's when we studied the third type of neural network architecture called RNNs. और उसके दो वेरिएंट्स हमने पढ़े, LSTMs and GRUs. ठीक है, और अब हमारी जर्नी में हम एक ऐसे स्टेज पे हैं जहां हमारे ऊपर fourth type of challenge throw किया गया है, और वो चैलेंज है Sequence-to-Sequence डेटा। क्या होता है Sequence-to-Sequence डेटा? एक ऐसा डेटा जहां पर इनपुट में भी सीक्वेंस होता है और जो आउटपुट निकल के आता है उसमें भी सीक्वेंस होता है। और मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जांपल दूंगा इस तरह के प्रॉब्लम का, वो है मशीन ट्रांसलेशन। इमेजिन आपको एक सेंटेंस दिया जाए इंग्लिश में, नाइस टू मीट यू, और आपको बोला जाए कि you have to convert this into a Hindi sentence, तो obviously the output would be आपसे मिलकर अच्छा लगा। और यही हमारा अगला टास्क है, हमें एक ऐसा Neural Network Architecture बनाना है जो इस तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए। और यही हम लोग अगले पांच आठ वीडियोस में करने वाले हैं। हम लोग इस तरह के आर्किटेक्चर स्टडी करेंगे जो Sequence-to-Sequence डेटा को हैंडल कर पाए। अब कैसे हैं वो आर्किटेक्चर्स, कौन से आर्किटेक्चर्स हैं, ये हम डिस्कस करेंगे। बट पहले मैं आपके सामने एक पर्सपेक्टिव रखना चाहता हूँ कि Sequence-to-Sequence डेटा को या Sequence-to-Sequence प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाना क्यों थोड़ा डिफिकल्ट माना जाता है।
तो बहुत सिंपल है इसको समझना एक्चुअली। अगर आप ध्यान दो तो यहाँ पर तीन चैलेंजेस हैं। पहला चैलेंज ये है कि आपका जो इनपुट है, since it is a sentence in some language, let's say English, तो obviously it is of variable length, right? कोई सेंटेंस दो वर्ड्स का भी हो सकता है, कोई सेंटेंस 200 वर्ड्स का भी हो सकता है। तो पहला चैलेंज तो ये है। दूसरा चैलेंज ये है कि जो आउटपुट है, हमारे केस में जो आउटपुट सेंटेंस है, जो कि एक हिंदी सेंटेंस है, वो भी वेरिएबल लेंथ का हो सकता है, right? And the third biggest challenge is कि कोई गारंटी नहीं है कि अगर आप तीन वर्ड्स का इंग्लिश सेंटेंस देते हो तो जो ट्रांसलेटेड हिंदी सेंटेंस होगा वो भी तीन वर्ड्स का होगा। यहाँ पर ही देखो, आपका English sentence was of four words, but Hindi में सिक्स वर्ड्स निकल के आए। तो मतलब ये हुआ कि वेरिएबल लेंथ के साथ डील करना सबसे बड़ा चैलेंज होने वाला है, not only in input but also in output. And also you have to deal with this fact कि अगर इनपुट में छह वर्ड्स हैं तो हो सकता है कि आउटपुट में 600 वर्ड्स हो, बिल्कुल पॉसिबल है। द गुड पार्ट इज कि वेरिएबल लेंथ्स को हैंडल करना हमने थोड़ा बहुत सीखा है LSTMs और GRUs पढ़ के, बट वो हमने सिर्फ इनपुट में हैंडल करना सीखा, आउटपुट में नहीं। और यही हमें सीखना पड़ेगा to solve sequence to sequence problems. तो Sequence-to-Sequence प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए जो हम सबसे पहला आर्किटेक्चर पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Encoder Decoder architecture. और आज का जो वीडियो है वो पूरे तरीके से डेडिकेटेड है इस आर्किटेक्चर को इन एंड आउट समझने के लिए। तो Encoder Decoder architecture समझने के पहले एक दो बातें आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा। पहला जो डिस्कशन है वो प्री रिक्विजिट के अराउंड है। आपके मन में ये आ सकता है कि Encoder Decoder architecture समझने के लिए मुझे पहले से क्या आना चाहिए। तो I am expecting कि आपको आरएनएन और LSTM के बारे में फेयर आइडिया हो पहले से, कैसे ये दोनों आर्किटेक्चर्स काम करते हैं, कैसे डेटा को प्रोसेस करते हैं, सीक्वेंस को कैसे हैंडल करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो आप बेटर समझ पाओगे इस वीडियो को। अब अगर आप बात करो कि हम एग्जैक्टली कैसे Encoder Decoder architecture समझने वाले हैं। तो मैं आपको अपना प्लान ऑफ एक्शन बताता हूँ। सो, ये जो पूरा वीडियो है ना, ये बेस्ड है इस पेपर के ऊपर। So this is the original paper जहाँ पर इलिया सुत्स्केवर ने Encoder Decoder मॉड्यूल को प्रपोज किया था, इंट्रोड्यूस किया था और बहुत डिटेल में इस पेपर में समझाया है कि उन्होंने क्या आर्किटेक्चर यूज़ किया, क्या ट्रेनिंग टेक्निक्स यूज़ की, क्या सेटिंग्स यूज़ की। तो हमारा गोल तो यही है कि हम इतने एजुकेटेड हो पाएँ इस वीडियो के थ्रू कि हम इस पेपर को समझ पाएँ। तो मेरा जो प्लान ऑफ एक्शन है वो ये है कि मैं सबसे पहले आपको एकदम simple version of encoder decoder समझाऊंगा, एकदम बेसिक आइडिया जो होता है वो मैं आपको सबसे पहले समझाने की कोशिश करूंगा और फिर मैं थोड़ा सा और डीप जाऊंगा और जो पूरा का पूरा ओवरऑल कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर है वो मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। और लास्टली मैं आपको उस आर्किटेक्चर में कुछ इम्प्रूवमेंट्स करके दिखाऊंगा एंड इवेंचुअली हम लोग इस पेपर में डिस्कस किए हुए Encoder Decoder के पास पहुंच जाएंगे, ठीक है। सो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप इस पेपर को समझ पा रहे हो तो फिर ये वीडियो सक्सेसफुल हो गया। अब इस पूरे वीडियो में हम लोग Encoder Decoder architecture समझने के लिए मशीन ट्रांसलेशन वाले टास्क को ही as a running example use करेंगे, ठीक है। तो चलो सबसे पहले एक काम करते हैं, let me show you the high level overview of encoder decoder architecture. मेरे हिसाब से Encoder Decoder architecture का सबसे ब्यूटीफुल एस्पेक्ट ये है ना कि इसका हाई लेवल ओवरव्यू इतना सिंपल है कि शायद मैं वो किसी बच्चे को भी समझा सकता हूँ। तो एक बार यहाँ पर स्क्रीन पे आप फोकस करो तो you would see कि जैसा कि नाम से भी समझ में आ रहा है, ये जो आर्किटेक्चर है ये दो ब्लॉक से मिलके बना है। One is encoder and the second one is decoder, ठीक है। और ये दोनों ब्लॉक्स आपस में कनेक्टेड हैं using something called context vector. तो मैं आपको वन बाय वन समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये जो तीनों चीजें हैं ये क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं और इनका क्या पर्पज है। तो encoder is basically that section of the architecture जहां पर आप अपना इनपुट सीक्वेंस देते हो। आपको इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्जन करना है, ट्रांसलेट करना है, तो आप क्या करोगे, अपना इंग्लिश सेंटेंस इस encoder में एज इनपुट भेजोगे और जब आप ये इनपुट दोगे you will make sure कि आप इसको टोकन बाय टोकन बेसिस पे दो।
अब अगर आपको टोकन बाय टोकन नहीं समझ में आ रहा तो आप इसको वर्ड बाय वर्ड भी बोल सकते हो। सो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं वर्ड बाय वर्ड बेसिस पे इस encoder में इस सेंटेंस को भेज रहा हूँ। सबसे पहले नाइस भेजा, फिर टू भेजा, फिर मीट भेजा, फिर यू भेजा। अब इस encoder का काम क्या है कि वो इस पूरे सेंटेंस को समझने की कोशिश करेगा, ठीक है, उसका एसेंस कैप्चर करने की कोशिश करेगा, उसको समराइज करने की कोशिश करेगा, और जैसे ही वो समराइज कर लेगा तो वो एक आउटपुट देगा, और वो आउटपुट होगा एक वेक्टर। वेक्टर मतलब सेट ऑफ नंबर्स, और इसी को हम बुलाते हैं कॉन्टेक्स्ट वेक्टर। सो ये कॉन्टेक्स्ट वेक्टर क्या है? This is basically the summary of this sentence, nice to meet you. और ये बना कैसे? Encoder के इंटेलिजेंस से। Encoder ने इसको समराइज किया और एक सेट ऑफ नंबर्स में रिप्रेजेंट कर दिया। अब क्या होगा, अब ये जो कॉन्टेक्स्ट वेक्टर है ये मिलेगा हमारे decoder को, और decoder का काम है कि वो इस कॉन्टेक्स्ट वेक्टर को समझने की कोशिश करेगा, और समझने के बाद फिर से टोकन बाय टोकन बेसिस पे, या फिर आप बोल सकते हो वर्ड बाय वर्ड बेसिस पे आउटपुट प्रिंट करने लगेगा। सबसे पहले प्रिंट करेगा आप, फिर से, फिर मिल, कर, अच्छा लगा, and that's it. This is the architecture. High level पे सिर्फ इतना ही है। तीन ब्लॉक्स हैं। पहला ब्लॉक अपना काम कर रहा है by understanding the sentence and summarising it. दूसरा ब्लॉक उस समरी को encoder से उठा करके decoder के पास, पास भेज रहा है, और तीसरा ब्लॉक decoder उस समरी को समझ करके उसको एक दूसरे लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने की कोशिश कर रहा है। And this is the high level overview of encoder decoder architecture.
अब I know आपको थोड़ी क्यूरियोसिटी तो हुई होगी इस हाई लेवल डायग्राम को देख करके कि इस encoder के अंदर है क्या, राइट, प्लस इस decoder के अंदर है क्या। तो वही हम लोग अब डिस्कस करेंगे कि encoder और decoder बना कैसे। ऑब्वियसली encoder के अंदर हमें कुछ ऐसा चीज चाहिए है जो सीक्वेंसेस को प्रोसेस कर सकता है, एंड सिमिलरली decoder के अंदर भी हमें कुछ चाहिए है जो सीक्वेंसेस को प्रोसेस कर पाए। तो I guess कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप बहुत आसानी से इमेजिन कर सकते हो। Encoder के अंदर हम एक LSTM को यूज करते हैं, ठीक है। In fact I will show you, this is a detailed diagram of encoder. I will write it down so you can see हमारा जो encoder है it is basically
one LSTM cell, ठीक है, और हम उसको क्या कर रहे हैं, अनफोल्ड कर रहे हैं ओवर टाइम, जैसे हम किसी भी LSTM को करते हैं। तो this is the LSTM, this is time step 1, this is time step 2, this is time step 3 and this is time step 4। तो जब पहला टाइम स्टेप था, हमने इनपुट में नाइस भेजा। We started with some random value of H T and C T, हमारे जो हिडन स्टेट्स और सेल स्टेट्स है। फिर LSTM ने कुछ आउटपुट निकाला और नए स्टेट्स निकाले एच टी और सी टी के, जो अगले टाइम स्टेप के लिए इनपुट बने, जहां पे हमने इनपुट में 2 प्रोवाइड किया। फिर आगे बात बढ़ी, हमने मीट प्रोवाइड किया and in the last step we provided you. और इस पूरे प्रोसेस में LSTM ने क्या किया, इस सेंटेंस को समझने की कोशिश की और जो भी इसका समराइजेशन था उसको हिडन स्टेट्स के थ्रू आगे भेजा। एंड फाइनल स्टेप के बाद हमें जो एच टी और सी टी मिला वही हमारा फाइनल रिप्रेजेंटेशन है ऑफ द सेंटेंस, जो जाकर के कॉन्टेक्स्ट वेक्टर बन जाता है। और यही एच टी और सी टी हम लोग पास करते हैं टू द decoder. ठीक है, तो इन समरी अगर आपसे कोई पूछ ले कि encoder किस चीज से बना है, तो बहुत सिंपल है, एक LSTM सेल से। वैसे कोई जरूरी नहीं है कि आप LSTM ही यूज करो, you can also use GRUs। RNNs generally use नहीं किए जाते बिकॉज उनमें वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम होता है, but mostly you would see कि LSTMs and GRUs use, use होते हैं। ओरिजिनल जो पेपर है उसमें LSTM use हुआ है। अब decoder की बात करते हैं। सो decoder के अंदर भी एक LSTM लगा होता है, जैसे encoder के अंदर LSTM लगा होता है। इट्स जस्ट कि ये दोनों दो अलग-अलग LSTMs हैं। सो यहाँ पर जो LSTM है इसका काम है हर टाइम स्टेप पर कुछ आउटपुट प्रोड्यूस करना। और एक इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है कि इस वाले LSTM का जो इनिशियल स्टेट होता है वो आप एग्जैक्टली encoder के फाइनल स्टेट के बराबर सेट करते हो। इसका मतलब ये हुआ कि आपको यहां से जो एच टी और सी टी मिल रहा है उसी को आप यहाँ पर एज इनिशियल स्टेट्स प्रोवाइड करते हो, और इसी तरीके से decoder को कॉन्टेक्स्ट मिलता है इनपुट सीक्वेंस का। अब देखो, अब स्टेप बाय स्टेप क्या हो रहा है। टाइम स्टेप वन पे आप क्या करते हो, आप not only context vector provide करते हो, साथ में आप एक स्पेशल सिंबल इनपुट में भेजते हो जिसको हम स्टार्ट बुलाते हैं। इस स्टार्ट को देखते ही decoder को समझ में आ जाता है कि अब उसे आउटपुट प्रोड्यूस करना स्टार्ट करना है, और वो अपने पहले टाइम स्टेप पे कोई एक वर्ड आउटपुट करता है, जैसे हमारे केस में आपसे। अब क्या होगा टाइम स्टेप टू पे कि जो टाइम स्टेप वन से आउटपुट निकला था आपसे, आप उसको एज इनपुट भेजोगे सेकेंड टाइम स्टेप में along with the internal states, और फिर इधर आपको सेकेंड वर्ड मिल जाएगा। फिर आप आगे बढ़ोगे, सेकेंड वर्ड को थर्ड टाइम स्टेप में एज इनपुट भेजोगे और आपको थर्ड वर्ड मिल जाएगा। फिर थर्ड वर्ड को एज इनपुट भेजोगे, फोर्थ वर्ड मिल जाएगा। और ऐसा कब तक करते रहना है? जब तक आपको आउटपुट में ये स्पेशल सिंबल नहीं मिल जाता, एंड या फिर एंड ऑफ सेंटेंस। जैसे ही decoder को ये दिखाई देगा, वो आउटपुट प्रोड्यूस करना बंद कर देता है, रुक जाता है। उसके बाद वो और टाइम स्टेप्स नहीं चलाता। And that is how decoder works. अब I know अभी इंटरनल डिटेल्स हमने खोल कर नहीं देखे, बट I guess आपको हाई लेवल ओवरव्यू समझ में आ रहा है। तो गाइज अब हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ फन पार्ट्स। सो नेक्स्ट हमारा जो डिस्कशन है वो है कि हम एक encoder Decoder architecture को ट्रेन कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये पूरी चीज़ समझाने से पहले मैं आपको दो बातें बोलना चाहूँगा। फर्स्ट, आप जब भी ट्रेनिंग के बारे में पढ़ रहे हो, ऑलवेज मेक श्योर कि आप ये डायग्राम अपने पास अपने सामने रखो, जहां पर encoder और decoder दोनों साइड बाय साइड आपको दिख रहे हैं, because जो ट्रेनिंग होता है ना वो दोनों का साथ में होता है। तो अगर आप दोनों को अलग-अलग पढ़ने की कोशिश करोगे तो थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो सकती है। सेकेंड, ट्रेनिंग से पहले एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो है डेटा सेट। तो जैसा कि मैंने आपको बता रखा है कि मैं मशीन ट्रांसलेशन का एग्जांपल लेकर के आपको पूरी चीज समझाने वाला हूँ। तो हमें एक ऐसा डेटा सेट चाहिए जिसको हम मशीन ट्रांसलेशन में यूज कर पाए। अब जनरली जो डेटा सेट्स यूज होते हैं वो कुछ इस तरीके के होते हैं, इनको पैरेलल डेटा सेट्स बोला जाता है।
ठीक है, और ये दिखाई कैसे देते हैं, बहुत सिंपल है। आपके पास दो कॉलम्स होंगे। पहले कॉलम में आपका जो सोर्स लैंग्वेज है उसमें सेंटेंसेस दिए होंगे, जैसे कि जंप, और जो दूसरा कॉलम है उसमें जो टारगेट लैंग्वेज है जिसमें आप ट्रांसलेट करना चाहते हो उस लैंग्वेज में उसका ट्रांसलेशन दिया होगा। जैसे जंप का ऑलरेडी दिया हुआ है छलांग, हेलो का नमस्ते। तो ये तो चलो वन वर्ड है। अगर आप और आगे जाओगे, I am at home, मैं घर पर हूँ। इस तरीके से आपको डेटा लेके आना पड़ेगा। ये एक तरीके से सुपरवाइज लर्निंग का काम करेंगे। हमारे पास इनपुट है और हमारे पास आउटपुट है। अब हम इसी डेटा को इस नेटवर्क में इनपुट करेंगे और इस मॉडल को ट्रेन करेंगे। अब ट्रेनिंग का पूरा प्रोसेस समझाने के लिए मैं पूरा डेटा सेट यूज नहीं करूंगा, I will take a subset. तो मैं छोटा सा डेटा सेट यूज कर रहा हूं जिसमें थोड़ी देर के लिए हम मानते हैं कि दो ही रोज हैं और दो ही कॉलम्स हैं। तो पहला कॉलम है इंग्लिश और दूसरा कॉलम है हिंदी, और हमारे पास मान लो दो ही सेंटेंसेस हैं। First is let's say think about it, जिसका हिंदी में ट्रांसलेशन हुआ सोच लो, और सेकंड है कम इन, जिसका अगेन हिंदी में ट्रांसलेशन हुआ अंदर आ जाओ। ठीक है, सो मान के चलते हैं कि हमारे पास यही दो रोज हैं और इसी डेटा पे हमें अपना encoder Decoder ट्रांसले ट्रेन करना है। अब मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप जाऊंगा। सबसे पहले जो प्रॉब्लम हमारे सामने है वो ये है कि ये जो डेटा सेट है ये इंग्लिश और हिंदी में है, तो अनफॉर्चुनेटली हमारा मशीन, हमारा जो Neural Network Architecture है वो इसको समझ नहीं पाएगा। तो समहाउ हमें इसको पहले नंबर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और ये सब हम बेसिक एनएलपी में पढ़ चुके हैं। सबसे पहले आप क्या करोगे, आप <clears throat> tokenisation करोगे, मतलब इस पूरे डेटा सेट को टोकन्स में डिवाइड करोगे। तो हमारा जो पहला सेंटेंस है उसके टोकन्स बन जाएंगे थिंक अबाउट एंड it, और सेकंड सेंटेंस का बन जाएगा कम इन। अगर आप हिंदी वाले की बात करो तो पहला बन जाएगा सोच और दूसरा बन जाएगा लो, और दूसरे हिंदी सेंटेंस में अंदर आ जाओ।
ठीक है, अब हमें क्या करना है, इनको नंबर्स में कन्वर्ट करना है। अब नंबर्स में कन्वर्ट करने के लिए कई तरीके हैं, हम सबसे सिंपल वाला यूज करेंगे, that is one hot encoding. तो वन हॉट एनकोडिंग में आप क्या करते हो, आप इंग्लिश वाला जो लैंग्वेज है विच इज दिस वन, आप इसमें जो टोटल वोकेबलरी है वो एक साथ लिख लेते हो। तो बेसिकली ये पांच वर्ड्स हैं, एक दो तीन चार पांच। तो अगर मुझे थिंक को रिप्रेजेंट करना है यूजिंग वन हॉट एनकोडिंग, तो थिंक हो जाएगा one zero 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 zero. ठीक है, अबाउट को अगर करना है तो zero one zero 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 and so on. बाकी तीनों को भी आप कर ही लोगे। अब सिमिलरली आप हिंदी का भी वोकैबुलरी बनाओगे, तो हिंदी में भी फिलहाल पांच वर्ड्स हैं, बट यहाँ पर आपको दो एडिशनल वर्ड्स डालने पड़ेंगे, और वो एडिशनल वर्ड्स हैं start and end. Why? Because मैंने आपको बताया था आपको ये स्टार्ट इनपुट में देना होता है और ये एंड आउटपुट में निकल के आ सकता है, इनफैक्ट आता ही है। तो हमें इन दोनों को भी एनकोड करना पड़ेगा। तो अब हमारे पास टोटल मिला के this is one, this is two, this is three, this is four, this is five, this is six and this is seven. तो अगर मुझे स्टार्ट को एनकोड करना है तो स्टार्ट हो जाएगा वन, ठीक है। अगर मुझे सोच को एनकोड करना है तो वो हो जाएगा zero one, and that is how you will encode all the items from output column. तो अब हमने पहला प्रॉब्लम तो सॉल्व कर लिया, हमारे पास न्यूमेरिकल इनपुट है, न्यूमेरिकल आउटपुट है। अब हमें क्या करना है, इस डेटा को हमारे Encoder Decoder नेटवर्क में भेजना है। तो चलो गाइस, ट्रेनिंग का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहला जो रो है उसको हम लोग पास करेंगे हमारे Encoder Decoder architecture में। अब ट्रेनिंग की जस्ट शुरुआत में क्या होगा कि आपके पास encoder के अंदर एक LSTM होगा और decoder के अंदर भी एक LSTM होगा। ये दोनों दो अलग LSTMs हैं और इन दोनों के जो वेट्स और बायसेस हैं शुरू में वो रैंडमली इनिशियलाइज्ड होंगे, कुछ भी वैल्यू हो सकती है। अब इस सेटअप में हम क्या कर रहे हैं, हमारा जो इंग्लिश सेंटेंस है उसको हम लोग encoder में भेज रहे हैं। तो आपको पता ही है कैसे काम करता है LSTM। तो सबसे पहली बार क्या हुआ, टाइम स्टेप वन पे हमने यहाँ पर थिंक भेजा। थिंक भेजा मतलब हमने ये वेक्टर भेजा।
ठीक है, बिकॉज हमारा जो इनपुट वोकेबलरी है इंग्लिश वाला वो पांच नंबर से मिलके बना है, और यहाँ पे हमारा इनिशियल हिडन स्टेट्स है सी टी और एच टी, ठीक है, और यहाँ पे आउटपुट निकलेगा और इस जगह पे हिडन स्टेट आगे प्रोपोगेट होगा। फिर अगले टाइम स्टेप पे हमने भेजा अबाउट, अबाउट में आ जाएगा ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। फिर हमने टाइम स्टेप थ्री पे इट भेजा, इट में आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब इन तीनों टाइम स्टेप्स में, टाइम स्टेप वन में, टाइम स्टेप टू में और टाइम स्टेप थ्री में हमारा जो encoder है वो इस डेटा को समझने की कोशिश कर रहा है एंड अलोंग द वे अपने हिडन स्टेट्स को अपडेट कर रहा है। जैसे ही आखिरी टाइम स्टेप आया, अब यहां से जो फाइनल सी टी है और जो एच टी है वो आउटपुट हो जाएगा एज कॉन्टेक्स्ट वेक्टर्स, और जो भी वैल्यूज इस सी टी और एच टी में है वही जाकर के आगे किसको मिलेंगी, decoder को। और अब बारी आती है decoder की। तो जैसा कि आप जानते हो decoder भी एक LSTM है, तो हम एक LSTM ड्रॉ कर रहे हैं और इस LSTM में दो इनपुट्स आ रहे हैं। पहला ये कॉन्टेक्स्ट वेक्टर आ रहा है प्रीवियस सी टी एच टी, और साथ ही साथ यहाँ से हम हमारा जो हिंदी सेंटेंस है उसको भी इनपुट करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम भेजेंगे स्टार्ट, ठीक है, जिसका वन हॉट एनकोडिंग है one zero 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 zero, because there are seven terms in the vocabulary, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे चीजें इंटरेस्टिंग होती है। अब आइडियली यहाँ पे आउटपुट में क्या आना चाहिए, आउटपुट में आना चाहिए पहला वर्ड, दैट इज सोच, right. Obviously since this is a neural network architecture, ये हिंदी तो प्रिंट कर नहीं सकता है, तो फिर ये क्या प्रिंट कर सकता है, ये प्रिंट कर सकता है नंबर्स, या फिर आप बोलो तो सेट ऑफ नंबर्स जिसको आप वेक्टर्स बुलाते हो। तो हमें तो पता है सोच जो है उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वन हॉट एनकोडेड वेक्टर है वो ऐसा दिखाई देता है, राइट, ये हमने डिस्कस किया था ऊपर, ये था सोच का। तो किसी तरीके से हमें ये वेक्टर आउटपुट करना है। तो यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ कि एग्जैक्टली होता क्या है। एक चीज मैंने आपको हाई लेवल ओवरव्यू में नहीं बताई थी और वो ये है कि decoder में आउटपुट निकालने के लिए आप क्या करते हो, आप एक सॉफ्टमैक्स लेयर ऐड करते हो। You add a softmax layer. I think you know softmax layer क्या होता है। जनरली Neural Network से आउटपुट निकालने के टाइम आप सॉफ्टमैक्स लेयर ऐड करते हो। अब इस सॉफ्टमैक्स लेयर में नोड्स होते हैं, ठीक है। कितने नोड्स होते हैं? एग्जैक्टली उतने नोड्स होते हैं जितने आपके आउटपुट लैंग्वेज में वोकैबुलरी के टर्म्स हैं। जैसे यहाँ पर there are 7 terms, start, सोच, लो, अंदर, आ, जाओ और एंड। सो हम क्या करेंगे, for every word we will take 1 unit, ठीक है। और यहां से LSTM का आउटपुट निकलेगा और वो LSTM का output through a dense layer इस सॉफ्टमैक्स को मिलेगा। अब इस सॉफ्टमैक्स का काम क्या है कि अपने हर नोड पे वो एक प्रोबेबिलिटी जनरेट करेगा। जैसे मान लो उसने ये प्रोबेबिलिटीज जनरेट की, point two, point one five, point one five, point three, point zero seven, point zero two and point zero one, ठीक है। तो अब आपका आउटपुट क्या होगा? आपका आउटपुट होगा वो वाला टर्म जिसका प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट है, ठीक है। तो ये स्टार्ट है, ये सोच, ये लो, ये है अंदर। तो सिंस अंदर का प्रोबेबिलिटी इज हाईएस्ट, तो फिर आपका आउटपुट हो जाएगा 0 0 0 1 0 0 0, which basically means अंदर। तो this is how the decoder outputs a particular word, ठीक है। तो मैं एक बार फिर से आपको रिवीजन कराता हूँ। यहां से कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मुझे मिला, ये मेरा LSTM है decoder वाला, यहां से मैंने स्टार्ट भेजा। अब स्टार्ट और इस इनपुट के बेसिस पे इस decoder, decoder ने डिसाइड किया कि मुझे कुछ आउटपुट निकालना है। हमने उस आउटपुट को लिया और इस सॉफ्टमैक्स में डाल दिया। अब लेट्स से हमारे केस में the output is, I will just write anything, point two, point one, point three, point two, point one, point one, let's say something like this, a 7 dimensional vector. This is the output. अब ध्यान देना, इस आउटपुट के बेसिस पे यू कैन क्लियरली सी जो थर्ड वाला टर्म है वो मैक्सिमम है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी वोकैबुलरी के हिसाब से the output should be low, the output should be low, right? But आपको पता है आउटपुट होना क्या चाहिए था, सोच। इसका मतलब आपका वाई ट्रू जो है, वाई ट्रू मतलब जो करेक्ट आउटपुट है वो होना चाहिए था ये 0 1 0 0 0 0 0, और ये आपका वाई प्रेड है, मतलब आपके मॉडल का आउटपुट, ठीक है। इसको आप वाई हैट बुला सकते हो, इसको आप वाई बुला सकते हो। सो यू कैन सी कुछ गलती हो रही है, आना चाहिए था सोच और प्रिडिक्शन से आया क्या, लो। अब प्रॉब्लम क्या है, अगर आपको आर्किटेक्चर याद होगा तो हमें क्या करना होता है कि आपके फर्स्ट टाइम स्टेप पे जो भी आउटपुट आता है आपको अगले टाइम स्टेप में उसी को एज इनपुट भेजना होता है, राइट। ये कनेक्शन है। बट यहाँ पे देखो प्रॉब्लम क्या हो रही है कि आपको कायदे से अगले टाइम स्टेप में भेजना चाहिए था सोच, जिसके कॉरस्पॉन्डिंग वन हॉट एनकोडिंग ये होती, बट सिंस यहाँ पे ये लो का आउटपुट है तो आपको यहाँ पे लो वाला वन हॉट एनकोडिंग वेक्टर भेजना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि आप भेज नहीं सकते हो, आप यहाँ पे सोच को हटा करके लो का वन हॉट एनकोडेड वेक्टर भेज सकते हो, बट ऐसा करने से क्या होता है कि जो ट्रेनिंग है वो थोड़ी सी स्लो हो जाती है, ठीक है। तो रिसर्चर्स ने क्या डिसाइड किया कि भले यहाँ पर कुछ गलती हो, इस जगह पे कोई गलती हो, हम क्या करेंगे ड्यूरिंग द ट्रेनिंग प्रोसेस हर अगले टाइम स्टेप पे जो इनपुट है वो हम करेक्ट भेजेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि भले यहाँ पे हमने गलत आउटपुट निकाला लो, बट जब हम यहाँ पे आउटपुट भेजेंगे तो हम डेटा के हिसाब से जो सही इनपुट है वही भेजेंगे। And that is why you will send सोच का वन हॉट एनकोडेड vector. And this concept is called teacher forcing. आपके प्लान के हिसाब से यहाँ का आउटपुट यहाँ का इनपुट बनना चाहिए था, बट सिंस प्लान ही खराब हो गया, हमारा आउटपुट ही गलत आ गया, तो हम अगले वाले को गलत आउटपुट से ट्रेन नहीं करना चाहते। दैट इज वाई हम डेटा में जाकर के जो सही बात है वही यहाँ पर भेजेंगे। अब इससे फायदा ये होता है कि आपका जो ट्रेनिंग होता है, जो कन्वर्जेंस होता है, वो फास्ट होता है। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया। Now we will move on to step number two, जहां पे हमने ये वन हॉट एनकोडेड वेक्टर भेजा और यहाँ से मुझे प्रीवियस टाइम स्टेप का हिडन स्टेट्स भी मिल गए। अब फिर से मुझे क्या करना है, यहाँ पे आउटपुट कैलकुलेट करना है, और आउटपुट कैलकुलेट करने के लिए फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो सॉफ्ट मैक्स लेयर लगा हुआ है इसको यूज करना पड़ेगा। ठीक है, अब फिर से सॉफ्ट मैक्स से लेट्स से हमें कुछ uh, इस तरह का एक वेक्टर मिलेगा, और थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि फिर से ये हमारा आउटपुट वेक्टर है, और अगर आप इसको <laughs> थोड़ा वीडियो पॉज करके समझने की कोशिश करोगे तो आप नोटिस करोगे कि let's say I will just change it to this, कि सेकंड लास्ट वाला सबसे ज़्यादा है पॉइंट फाइव और फिर उसके बाद लास्ट वाला है पॉइंट जीरो फाइव। तो इस वेक्टर को जब आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि जो सेकंड लास्ट टर्म है उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो प्रोबेबिलिटी है वो हाईएस्ट है। और अगर आप हमारी वोकेबलरी में जाओगे तो सेकंड लास्ट है जाओ, लास्ट है एंड। तो इस हिसाब से द आउटपुट शुड बी जाओ, right, this is the Y pred. But अगर आप डेटा में देखो तो आना क्या चाहिए था, लो, राइट, यहाँ पे होना चाहिए था लो। तो फिर से हमारे मॉडल ने गलत प्रिडिक्शन किया। अब अगर आपके मन में डाउट आ रहा है कि भाई ये इतने गलत प्रेडिक्शंस क्यों कर रहा है, तो सिंपल सी बात है, आपने जस्ट ट्रेनिंग स्टार्ट की है, रैंडम वेट्स हैं आपके, कहाँ से आप सही प्रेडिक्शन करोगे? वो तो अभी बस कुछ भी आउटपुट दे रहा है, जो भी वोकेबलरी में उसको मन कर रहा है रैंडमली, तो दैट इज वाई इतनी गलतियां कर रहा है। बट फिर से हम क्या करेंगे, अगले टाइम स्टेप पे मूव करेंगे, अगले टाइम स्टेप पे मूव करेंगे, और अगले टाइम स्टेप पे सबसे पहले तो हम यहाँ से हिडन स्टेट को आगे भेजेंगे, और फिर से इनपुट में रादर देन जाओ भेजने के हम लो को भेजेंगे, या लो के कॉरस्पॉन्डिंग जो वन हॉट encoder है, वन हॉट एनकोडेड वेक्टर है, उसको भेजेंगे। So we will send zero zero one zero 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 zero, ठीक है। और हम फिर से uh, अंदर प्रोसेसिंग करेंगे और फिर यहाँ से आउटपुट निकलेगा, और वो आउटपुट फिर से हमारे सॉफ्ट मैक्स से गुजरेगा।
और फिर से हमें एक आउटपुट वेक्टर मिलेगा। अब थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि थर्ड स्टेप में हमारा जो ये आउटपुट निकला सॉफ्ट मैक्स से वो ये वेक्टर है, और अगर आप फोकस करो तो सबसे जो लास्ट वाला नंबर है उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो प्रोबेबिलिटी है वो हाईएस्ट है। और अगर आप हमारी वोकेबलरी में जाके चेक करो तो वो वर्ड है एंड, विच मीन्स कि हमारा जो नेटवर्क है उसका थर्ड टाइम स्टेप का प्रिडिक्शन है कि एंड होना चाहिए। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इस टाइम स्टेप के हिसाब से what is the correct Y true, तो I guess आप बता पाओगे कि सिंस यहाँ पे सेंटेंस खत्म हो रहा है तो आइडियली यहाँ पे एंड ही होना चाहिए। तो in a way what I am trying to say is कि इस स्टेप पे आपका प्रिडिक्शन सही निकला है। वाई ट्रू क्या होना चाहिए था? वाई ट्रू ये होना चाहिए था विच इज एंड का वन हॉट एनकोडेड वेक्टर, और आपका आउटपुट जो निकल के आया सॉफ्ट मैक्स से वो भी एंड है। तो यहाँ पर आपका आउटपुट मैच कर गया। ऑल्सो एक और चीज, अगर आपका प्रिडिक्शन एंड आता है तो फिर आप स्टॉप कर देते हो, आप टाइम स्टेप्स में और आगे नहीं जाते हो, you just stop, stop the example. So guys, अब हमने एसेंशियली हमारा जो Encoder Decoder architecture है उसके ऊपर पहले डेटा सेट का फॉरवर्ड प्रोपगेशन कंप्लीट कर लिया। हमने एक बार इस डेटा को इस आर्किटेक्चर में डाला और आउटपुट कैलकुलेट करके देखा। तो this is essentially what forward propagation is. अब वैलिड क्वेश्चन ये है कि नेक्स्ट क्या करना है। आंसर आपके पास है, आपने इनफ Deep Learning पढ़ रखा है तो शायद आपको पता होगा कि जब भी आप एक बार फॉरवर्ड प्रोपगेशन कर लेते हो उसके बाद जो अगली चीज होती है वो ये होती है कि आप ये पता करना चाहते हो कि आपने कितनी गलती की। तो इन अ वे अब आप लॉस कैलकुलेट करोगे, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, इतना जो पोर्शन है जहाँ पे मेरा प्रेडिक्शन और जो ट्रू आउटपुट है उन दोनों को कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे नीचे डाल दिया है। And now what I will do is I will calculate loss कि इस पर्टिकुलर पीस ऑफ डेटा के ऊपर हमारा मॉडल कितना गलती किया, ठीक है। ये है सही जवाब और ये है हमारे मॉडल का प्रिडिक्शन। तो सबसे पहली बात यह है कि आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कौन सा लॉस फंक्शन यूज करना है। I guess यहाँ पे आप समझ पा रहे हो कि आपके मॉडल को आउट ऑफ सेवन वर्ड्स हर स्टेप पे किसी एक वर्ड का प्रिडिक्शन करना है। तो बेसिकली सेवन कैटेगरीज में से किसी एक कैटेगरी को पिक करना है हर टाइम स्टेप पे। तो this is like a multi-class classification problem. So the loss function that we would use would be categorical क्रॉस एंट्रोपी, जो आपने पहले देख रखा है। इसका फॉर्मूला होता है by the way minus I equal to one से लेकर के जितनी भी आपकी कैटेगरीज हैं, हमारे केस में there are seven unique words, seven categories, Y I true वाला multiplied by log Y I pred वाला, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, तीनों टाइम स्टेप्स के लिए अलग अलग निकालना पड़ेगा लॉस। तो फॉर टाइम इक्वल टू वन हमारा लॉस होगा, आ, देखो बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, आपको सिर्फ यहाँ पर वन मिल रहा है, मतलब वाई आई सिर्फ एक ही जगह पे वन है, तो बाकी जगह पे तो जीरो है, तो वो वाले टर्म सारे जीरो हो जाएंगे। तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर पॉइंट वन है, तो बेसिकली फर्स्ट टाइम स्टेप का जो लॉस होगा वो होगा minus one multiplied by log of point one, ठीक है। अब I guess आपको पता है लॉग ऑफ पॉइंट वन होता है माइनस वन, तो minus one into minus one हो जाएगा वन, तो यहाँ पे जो लॉस है वो वन का लॉस है। सिमिलरली इधर की बात करते हैं, यहाँ पर भी अगर आप नोटिस करो तो सिर्फ थर्ड वाला टर्म वन है, तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ भी पॉइंट वन है, तो इस केस में भी आपका जो लॉस होगा वो वन का ही होगा। थर्ड वाला थोड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि थर्ड वाले में सबसे लास्ट वाला वन है, तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग ये है, तो टाइम इक्वल टू थ्री के लिए होगा minus one multiplied by log of point four. Log of point four होता है अराउंड पॉइंट थ्री नाइन, तो ये हो जाएगा minus one multiplied by minus point three nine as in point three nine. यहाँ पे भी वन है और यहाँ पे पॉइंट थ्री नाइन है। अब एक चीज़ आप शायद नोटिस कर रहे होगे कि यहाँ पर हमारे मॉडल ने गलती की थी, यहाँ पे हमारे मॉडल ने गलती की थी, यहाँ पे हमारे मॉडल ने सही आउटपुट दिया था। तो जब उसने सही आउटपुट दिया तो जो लॉस है वो कम है, जब उसने गलत आउटपुट दिया तो लॉस ज़्यादा है। अब आपको टोटल लॉस कैलकुलेट करना है, तो या आप टोटल लॉस कैलकुलेट कर लो जो कि टू पॉइंट थ्री नाइन हो जाएगा, या फिर आप एवरेज लॉस भी कैलकुलेट कर सकते हो जो कि I don't know seven, I am sorry जो भी हो जाएगा यार, थ्री से डिवाइड कर लो, पॉइंट सेवन समथिंग हो जाएगा। तो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमने टोटल लॉस ले लिया, this is the total loss. तो अब हमने फॉरवर्ड प्रोपोगेशन कर लिया और हमने लॉस भी कैलकुलेट कर लिया। अब क्या करेंगे, अगेन आपको आंसर पता है, we will do back propagation. तो बैक प्रोपोगेशन जो होता है वो एसेंशियली दो स्टेप से मिलके बनता है। पहला ग्रेडियंट कैलकुलेशन एंड दूसरा अपडेट पैरामीटर्स।
ठीक है, दोनों के बारे में एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। So let's talk about the first step, gradient calculation. So जब आप लॉस कैलकुलेट कर लेते हो तो उसका यूज आप बैक प्रोपोगेशन के लिए करते हो। इस प्रोसेस में व्हाट यू डू इज कि you calculate the gradient of the loss with each of the trainable parameters. मतलब LSTM में जितने पैरामीटर्स हैं, डेंस लेयर में जितने पैरामीटर्स हैं, सॉफ्टमैक्स में जितने भी पैरामीटर्स हैं, इन सारे पैरामीटर्स के रिस्पेक्ट में आप लॉस का डेरिवेटिव निकालते हो। और उसके बाद व्हाट यू डू इज कि on the basis of these gradients, ये ग्रेडियंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? ये ग्रेडियंट्स बेसिकली ये मेजर करते हैं कि किसी एक पर्टिकुलर पैरामीटर ने लॉस फंक्शन में कितना कंट्रीब्यूट किया है और उस पैरामीटर को किस डायरेक्शन में एडजस्ट करना है ताकि लॉस कम हो पाए, राइट। तो ये फायदा है ग्रेडियंट कैलकुलेट करने का। जैसे ही आपने ग्रेडियंट कैलकुलेट कर लिया, अब आपको क्या करना है, आपको उन ग्रेडियंट्स के बेसिस पे वेट्स को अपडेट करना होता है। और ये काम करने के लिए आप क्या यूज करते हो, आप यूज करते हो स्टोकैस्टिक ग्रेडियंट डिसेंट या फिर और कोई ऑप्टिमाइजर लाइक एडम या R M S prop etcetera. Optimizer जो होता है वो वेट को उस डायरेक्शन में एडजस्ट करता है जहां पे लॉस कम हो पाए, और ये जो एडजस्टमेंट हो रहा है पैरामीटर्स का वो हम एक लर्निंग रेट के बेसिस पे करते हैं। Uh, learning rate is basically a hyper parameter जो ये डिसाइड करता है कि ग्रेडियंट को जो हम बढ़ा घटा रहे हैं वो कितनी स्पीड में ब-, करना है। तो दैट्स इट, यही दो चीजें आपको करनी है। एसेंशियली आपने चार चीजें की, मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। सबसे पहले आपने अपने डेटा के ऊपर फॉरवर्ड प्रोपगेशन लगाया अपने इनिशियल वेट्स के साथ, ठीक है। ऐसा करने से आपको कुछ आउटपुट मिला, उस आउटपुट को आपने कंपेयर किया अपने करेक्ट आउटपुट से, जिससे आपको आपका लॉस मिला। लॉस के मिलने पर आपने लॉस का ग्रेडियंट कैलकुलेट किया with respect to each of the trainable parameters, LSTM, dense layer, softmax layer. इस ग्रेडियंट को फिर आपने यूज किया वेट्स को अपडेट करने के लिए using some optimizer, let's say Adam. और ये अपडेट कितनी स्पीड में होना चाहिए ये डिसाइड करने के लिए आपके पास लर्निंग रेट है, और इससे आपको मिलते हैं आपके न्यू वेट्स।
और एक बार जैसे ही आपको आपके नए वेट्स मिल गए, अब आप फिर से ये स्टेप रिपीट कर सकते हो, जहां पर आप एक नया ट्रेनिंग एग्जाम्पल लोगे। ठीक है, हमारे पास दो ट्रेनिंग एग्जाम्पल्स थे, एक था थिंक अबाउट इट वाला, अब आप सेकंड वाले को पकड़ोगे, कम इन वाले को। अब कम इन वाले को आप इस Encoder Decoder में भेजोगे, जहां पर वेट्स अब अपडेट हो गए हैं पुरानी वाली गलती के हिसाब से। फॉरवर्ड प्रोपोगेशन करोगे, आउटपुट कैलकुलेट करोगे, लॉस कैलकुलेट करोगे, ग्रेडियंट कैलकुलेट करोगे, वेट्स अपडेट करोगे on the basis of learning rate, and again you will get a new set of weights जिसको आप फिर से अप्लाई करोगे थर्ड एग्जाम्पल के ऊपर। और इस तरीके से आपका जो मॉडल है वो डेटा पे सीखते जा रहा है, सीखते जा रहा है, सीखते जा रहा है। And that is how training takes place. So guys, हमारा ट्रेनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और अब हम मान के चल रहे हैं कि हमारा जो Encoder Decoder architecture है वो फुली ट्रेंड है। इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी वेट्स एंड बायसेस हैं, जितने भी पैरामीटर्स हैं इस आर्किटेक्चर में, वो अपनी सही वैल्यू, अ, पता कर चुके हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें प्रिडिक्शन करना है। तो अब मान लो हमें एक नया इंग्लिश का सेंटेंस दिया गया, ये नया तो नहीं है, I am reusing the sentence, but ऐसे इमेजिन करो कि हमें एक नया सेंटेंस दिया गया। Uh, so the sentence is think about it, और हमें क्या करना है, हमें इससे हिंदी ट्रांसलेशन करना है। तो ये स्क्रीन पर है आपका ट्रेंड Encoder Decoder architecture. अब देखो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले इस सेंटेंस को फर्स्ट ऑफ ऑल टोकनाइज करेंगे और फिर वर्ड बाय वर्ड बेसिस पे encoder में भेजेंगे। ये जो व्हाइट कलर का आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, this is the encoder, green वाला इज द decoder. तो हमने सबसे पहले यहाँ से भेजा थिंक। ऑब्वियसली हम थिंक नहीं भेज रहे हैं, हम थिंक का वन हॉट एनकोडेड वेक्टर भेज रहे हैं। ठीक है, यहाँ से हमें कुछ रैंडम हिडन स्टेट वैल्यूज मिली और हमारा जो encoder है उसने अपने वेट्स के बेसिस पे, अ, रिप्रेजेंटेशन क्रिएट करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे बात पहुंची, अब हमें अगला आउट इनपुट देना है, वो है अबाउट, राइट। ये अंदर गया, अब अभी तक के सेंटेंस के बेसिस पे फिर से रिप्रेजेंटेशन बना, हमारा हिडन, अ, जो स्टेट है वो अपडेट हुआ। फिर बात पहुंची थर्ड स्टेप पे, हमने इट को भेजा और इससे फाइनली हमें यहाँ पर हमारे एच टी और सी टी मिल गए कॉन्टेक्स्ट वेक्टर के फॉर्मेट में, और अब encoder का काम हो चुका है। यहां से अब स्टार्ट होगा decoder का काम। बस इस बार अलग बात यह है कि हमें ट्रू वैल्यूज नहीं पता, हमें पहले से नहीं पता कि सही ट्रांसलेशन क्या होगा। तो देखो हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको पता ही है, आप स्टार्ट करोगे स्टार्ट से, ठीक है। आप स्टार्ट का वन हॉट एनकोडेड वेक्टर भेजोगे, आ, आपके पास कॉन्टेक्स्ट वेक्टर आ रहा है। इन दोनों इनपुट्स के बेसिस पे हमारा ये जो Decoder ट्रेन हुआ था वो एक आउटपुट क्रिएट करेगा, उसको सॉफ्ट मैक्स लेयर में भेजेगा to calculate the probabilities. And थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि this is the probabilities, these are the probabilities. So जैसा कि मैंने आपको बताया है, आपको उस वर्ड को प्रिंट करना है जिससे एसोसिएटेड प्रोबेबिलिटी सबसे हाई हो। सो यहाँ पर you can see second number वाला जो वर्ड है उससे associated probabilities point three, also the highest. तो हम देखेंगे कि सेकंड नंबर पे कौन सा वर्ड है, ये है हमारा, अ, वोकैबुलरी। तो सेकंड नंबर पे है सोच, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हमारा आउटपुट आ जाएगा सोच, ठीक है। अब क्या होगा, नेक्स्ट चीज थोड़ी सी अलग है। हम क्या करते थे, हम ट्रेनिंग के टाइम में, आ, ये पता करते थे कि सही आउटपुट क्या होना चाहिए था, और फिर अगले स्टेज में हम उस सही आउटपुट को भेजते थे और इसको हम टीचर फोर्सिंग बुलाते थे। बट सिंस हमारे पास सही लेबल्स नहीं है तो हम क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे आउटपुट आया है हम उसको यहाँ पे भेज देंगे। सो वी विल सेंड सोच, सोच का वन हॉट एनकोडिंग वाला vector, so we will send this actually, और मे बी वन जीरो और, ठीक है। और यहाँ से हम अपडेटेड हिडन स्टेट को भेजेंगे, यहाँ से सोच को भेजेंगे, फिर से अंदर वेट्स के हिसाब से कैलकुलेशंस होंगी, आउटपुट आएगा, आउटपुट जाएगा सॉफ्ट मैक्स लेयर में और फिर से प्रोबेबिलिटीज जनरेट होंगी। अब यहाँ पर अगर आप नोटिस करो तो जो हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है वो इस सेकेंड लास्ट वाले पे है, पॉइंट थ्री, और अगर आप देखो सेकेंड लास्ट क्या है, जाओ। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस स्टेज में हमारा आउटपुट आ रहा है जाओ, ठीक है। अब ये जाओ हम यहाँ पे भेजेंगे, बेसिकली उससे corresponding one hot encoder, one hot encoded vector, यहाँ से हमारे अपडेटेड हिडन स्टेट आ रहे हैं। यहाँ पे फिर से कुछ कैलकुलेशन चला, आउटपुट आया, सॉफ्ट मैक्स पे गया। अब यहाँ पर you can see the highest one is I guess this one, third one, और थर्ड है लो। तो this is the output in third step, low. अब हम क्या करेंगे, इस लो को यहाँ पे भेजेंगे, लो के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी है। यहाँ से हिडन स्टेट आया, कुछ कैलकुलेशंस हुई, आउटपुट आया और फाइनली हमने सॉफ्ट मैक्स में डाला। और अब आप नोटिस करो कि सबसे लास्ट वाला is the maximum probability point three five, और यहाँ पे आप जाके देखो कि सबसे लास्ट वाला है एंड, तो the output would be end. और जैसे ही एंड आ गया तो हम और कंटिन्यू नहीं करेंगे अपने टाइम स्टेप्स को, यहीं पे बंद कर देंगे पूरे प्रोसेस को। And the output for this input according to our trained encoder decoder would be सोच जाओ लो। This is the output. अब ऑब्वियसली आप समझ पा रहे हो कि ये गलत है, मैंने जानबूझ के ऐसा एग्जाम्पल रखा सो that आप ये समझ पाओ कि गलत भी हो सकता है। It depends on the training, आपने ट्रेनिंग कैसी कराई है, गलती हो सकती है, बट जो भी है प्रिडिक्शन इस तरीके से होता है, एग्जैक्टली इस तरीके से होता है। यहाँ पर आप ना टीचर फोर्सिंग यूज करते हो, ना बैक प्रोपोगेशन की ज़रूरत है, ना वेट्स अपडेट की ज़रूरत है, सारे वेट्स आपके फ्रीज हो चुके हैं और अब आप प्रिडिक्शन कर रहे हो। सिंपल, जैसे कोई भी Neural Network काम करता है। सो, अब हमने तो बेसिक लेवल पे जो भी पढ़ना था Encoder Decoder में वो पढ़ लिया, हमने ट्रेनिंग प्रोसेस समझ लिया डिटेल में, और हमने प्रिडिक्शन कैसे होता है वो भी देख लिया। अब वीडियो में आगे मैं आपको क्या बताने वाला हूँ कि उस बेसिक आर्किटेक्चर में आप इंप्रूवमेंट्स कैसे कर सकते हो। मैं आपको तीन इंप्रूवमेंट्स करके दिखाऊंगा, ठीक है। उनमें से सबसे पहला इंप्रूवमेंट है, अ, use of embeddings. I guess आपको एम्बेडिंग्स ऑलरेडी पता है अगर आप ये प्लेलिस्ट शुरू से फॉलो कर रहे हो। आर एन एन्स पढ़ाते टाइम मैंने आपको एम्बेडिंग्स का कॉन्सेप्ट पढ़ाया था। uh, अब प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ और क्यों हम एम्बेडिंग्स यूज करेंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ। सो, अब अभी तक आपने नोटिस किया होगा कि हम, ये हमारा encoder है, by the way this is our encoder. तो हम जब encoder में वर्ड बाय वर्ड इनपुट डाल रहे थे तो जैसे पहला वर्ड है अगर थिंक, तो हम थिंक के बदले उसका वन हॉट एनकोडेड रिप्रेजेंटेशन डाल रहे थे। अब ये तो ठीक है, हमारे पास इनपुट वोकैबुलरी में सिर्फ फाइव वर्ड्स थे, that is why आप आराम से ये फाइव डायमेंशन का वेक्टर इनपुट कर पा रहे थे। बट रियल केसेस में या लाइक प्रॉपर डेटा सेट्स में आपके पास एक लाख वर्ड्स हो सकते हैं आपके इनपुट वोकैबुलरी में। उसका मतलब ये हुआ कि आपका ये जो वन हॉट एनकोडेड रिप्रेजेंटेशन है वो वन लाख डायमेंशनल हो जाएगा। तो क्लियरली फायदा नहीं है, अ, इतने ज़्यादा बड़े डायमेंशन के साथ काम करने में। That is why what we do is we use embeddings. So embeddings are basically low dimensional representation of something. So हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे थिंक को भेजेंगे थ्रू दिस एम्बेडिंग लेयर, और ये एम्बेडिंग लेयर क्या करेगा, एक लो डायमेंशनल डेंस रिप्रेजेंटेशन देगा। ठीक है, जैसे अगर आपने पहले से कॉन्फ़िगर कर रखा है कि it should be a three dimensional representation, तो यहाँ से एक थ्री डायमेंशनल वेक्टर निकलेगा जिसमें बेसिकली तीन नंबर्स होंगे। ठीक है, फिर आप भेज, भे, भेजोगे अबाउट, अबाउट भी इस एम्बेडिंग लेयर में जाएगा और अबाउट के लिए भी थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन आएगा तीन नंबर्स का। इट के लिए भी three representation, three dimensional representation आएगा। So this is the best part of embeddings. Embeddings first of all low dimensional होती हैं और डेंस होती हैं। डेंस का मतलब बहुत कम नंबर्स जीरो होते हैं, होते ही नहीं है, ना के बराबर होते हैं। And it is actually a summary of the word, like in a way आप उसका कॉन्टेक्स्ट कैप्चर कर पाते हो उस वर्ड का। वन हॉट एनकोडिंग में ये आप नहीं कर पाते हो। तो that is why we would use embedding layer for both encoder plus decoder. Decoder में भी सेम इस तरीके से आप इनपुट देने के पहले एम्बेडिंग लेयर लगाओगे। ये स्टार्ट जो भेजते हो आप वो एक एम्बेडिंग लेयर के थ्रू जाएगा। ठीक है, कैसी एम्बेडिंग्स यूज कर सकते हो? दो ऑप्शंस हैं, या तो आप प्री ट्रेंड यूज कर सकते हो जैसे कि वर्ड टू वेक हो गया या फिर ग्लव हो गया, या फिर आप आ, अपने नेटवर्क के साथ ट्रेन कर सकते हो। मतलब ये एक लेयर बन जाएगा, एम्बेडिंग लेयर केरास में होता है, और जब आप अपने मॉडल को ट्रेन करोगे तो इस लेयर के अंदर के वेट्स भी साथ में ट्रेन होंगे। तो इससे ये फायदा होता है कि आप अपने डेटा के जो न्यूएंसेस हैं, जो बारीकियां हैं, उसको कैप्चर कर पाते हो, और ये जो कॉन्टेक्स्ट जनरेट होता है वर्ड का, आपके डेटा सेट के हिसाब से होता है। तो मैं जब आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, मैं एम्बेडिंग लेयर साथ में ट्रेन करूंगा। बट या this is the first improvement. हम लोग वन हॉट एनकोडिंग को डिच कर रहे हैं और हम लोग हर जगह पे encoder में भी और decoder में भी एम्बेडिंग लेयर यूज करेंगे। इनफैक्ट सुट्सकीवर का जो मॉडल था, जहाँ पे ओरिजिनल Research Paper में जो मॉडल यूज हुआ है, वहां पे भी दे हैव यूज्ड एम्बेडिंग्स। तो this is the final architecture after adding embeddings. ये हो गया आपका encoder पार्ट और ये हो गया आपका decoder पार्ट। यहाँ पे इनपुट जा रहा है, आ, जो भी लिखा हुआ है, नाइस टू मीट यू, और ये एक एम्बेडिंग लेयर के थ्रू जा रहा है encoder में। encoder अपना काम कर रहा है, कॉन्टेक्स्ट वेक्टर निकाल रहा है। फिर यहाँ से आप इनपुट दे रहे हो फिर से एम्बेडिंग लेयर के थ्रू, LSTM अपना काम कर रहा है और सॉफ्टमैक्स पे अपना आउटपुट निकल रहा है, और यहाँ से फिर हम डिसाइड कर रहे हैं कि फाइनल आउटपुट क्या होगा। ठीक है, तो we have just added, uh, embedding, uh, layer to both the encoder and decoder blocks. Let's talk about improvement number 2. Improvement number 2 होगा कि आप सिंगल लेयर LSTM को यूज करने के बदले डीप LSTMs को यूज करने लगो, बेसिकली मल्टी लेयर्ड LSTMs, जैसा कि आपको इस डायग्राम में दिख रहा है। सो, अभी तक हम क्या करते थे, हम सिर्फ एक single layer of LSTM use करते थे in both encoder and decoder. But इस डायग्राम में यू कैन सी हमने क्या किया, हमने मल्टीपल LSTM लेयर्स को स्टैक कर दिया एक दूसरे के ऊपर, जैसा आप डीप LSTMs में करते हो। सो, अब काम कैसे हो रहा है कि आप यहां से इनपुट भेज रहे हो, थिंक अबाउट दिस, यहां से इनपुट जा रहा है इस LSTM के पास। अब इस LSTM का दो काम है, पहला इस डायरेक्शन में हिडन स्टेट को अपडेट करना और फिर इस डायरेक्शन में अगला जो LSTM है उसको इनपुट प्रोवाइड करना। अब इस वाले का भी दो काम है, इस डायरेक्शन में हिडन स्टेट को प्रोपगेट करना और ऊपर वाली साइड अपने अगले लेयर में इनपुट प्रोवाइड करना। सो यहां पर हमने 3 लेयर LSTMs use किए हैं। और फिर क्या हो रहा है कि इन तीनों के तीनों लेयर से कॉन्टेक्स्ट वेक्टर्स निकल रहे हैं और decoder में जाके रिसीव हो रहे हैं। Decoder में भी सेम सेटअप है, यहाँ से हम स्टार्ट भेज रहे हैं, यहाँ से हम जो भी है सोच भेज रहे हैं और यहाँ से हम लो भेज रहे हैं, और ये इनपुट फिर फर्स्ट लेयर में जा रहा है, यहाँ पे मुझे कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मिल रहा है। अब फिर से इसका दो काम है, हिडन स्टेट को आगे प्रोपोगेट करना और अगले लेयर को इनपुट देना। फिर से यहाँ से रिसीव हो रहा है और मैं ऊपर की साइड फिर से इनपुट भेज रहा हूँ। तो this is called deep LSTMs और आप इस आर्किटेक्चर को बहुत आसानी से encoder में इंप्लीमेंट कर सकते हो। I will give you 3 reasons why you should do this. Reason number 1, ये करने से आप जो लॉन्ग टर्म डिपेंडेंसीज हैं उनको ज्यादा अच्छे से हैंडल कर पाते हो। लॉन्ग टर्म डिपेंडेंसी का मतलब लॉन्ग सेंटेंसेस। लेट्स से आपके पास बहुत लंबे लंबे पैराग्राफ्स हैं जिनको आपको ट्रांसलेट करना है, तो अगर आप एक सिंगल लेयर LSTM use करोगे जैसा हम अभी तक करते आ रहे हैं, तो उसमें आप नोटिस करोगे कि जो परफॉर्मेंस है बड़े पैराग्राफ्स के ऊपर वो उतना अच्छा नहीं रहता है। बट अगर आप डीप LSTM use करोगे तो यू वुड सी कि आप लॉन्ग पैराग्राफ्स को भी ट्रांसलेट कर पा रहे हो। क्यों होता है ऐसे, वो मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर देखो LSTM में क्या होता है, I am sorry, encoder decoder में क्या होता है कि आपके encoder का काम होता है पूरे के पूरे इनपुट को समराइज करके कॉन्टेक्स्ट वेक्टर में कन्वर्ट करना।
अब अगर आप एक सिंगल लेयर यूज कर रहे हो तो आपका जो कॉन्टेक्स्ट वेक्टर है वो सिर्फ एक सिंगल LSTM से निकल रहा है, तो ऑब्वियसली पूरे के पूरे सेंटेंस का समरी कैरी कर पाना थोड़ा मुश्किल है। वेयर एज अगर आपके पास मल्टीपल लेयर्स ऑफ LSTMs हैं तो आपको यहां से भी कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मिल रहा है, यहां से भी कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मिल रहा है, यहां से भी कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मिल रहा है, तो आपके पास ज्यादा स्कोप है, या आप ऐसे बोल सकते हो ज्यादा कैपेबिलिटी है, अ, उस समरी को स्टोर करने की, राइट right? आपके पास ज्यादा नंबर्स हैं to represent that summary, whereas single वाले के केस में आपके पास सिर्फ एक कॉन्टेक्स्ट वेक्टर था which was not capable enough to summarize the entire long sequence. तो this is the first benefit, and the benefit is कि लंबे पैराग्राफ्स के ऊपर ज्यादा अच्छा काम करता है। सेकेंड जो बेनिफिट है वो ये है कि ये जो रिप्रेजेंटेशन है, ये जो आपका आर्किटेक्चर है डीप LSTM वाला, ये लेयर्ड रिप्रेजेंटेशन समझ सकता है। सो, अगर आपने मेरा डीप LSTM वाला वीडियो देखा होगा तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि ये जो आर्किटेक्चर है जहां पर आप एक LSTM के ऊपर दूसरे LSTM को बिठा देते हो, ये हायरार्कल डेटा समझने में बहुत काम आता है। मतलब ऐसा होने लगता है कि जो लोअर LSTMs होते हैं नीचे वाले, वो लाइक डेटा में वर्ड लेवल पे चीजों को समझना स्टार्ट करते हैं। मिडिल लेयर वाले जो होते हैं वो सेंटेंस लेवल पे समझना स्टार्ट करते हैं, और जो टॉप लेवल होते हैं वो पैराग्राफ लेवल पे समझना स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली आपके डेटा में जो हायरार्की है उसको बहुत अच्छे से समझ पाता है ये वाला आर्किटेक्चर। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मान लो आपके पास ये सेंटेंस है आ, कि the phone's battery is bad but the overall phone is great. तो यहाँ पे जो नीचे वाले लेयर्स हैं वो वर्ड बाय वर्ड लेवल पे चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। सिंगुलर क्या होता है, प्लूरल क्या होता है, वर्ब किसे बोलते हैं, इस तरह की चीजें समझने की कोशिश करते हैं। जो बीच वाले लेयर्स होते हैं वो पूरे के पूरे सेंटेंस को पढ़ के मीनिंग निकालने की कोशिश करते हैं, कॉन्टेक्स्ट समझने की कोशिश करते हैं। और फिर जो हायर लेयर्स होते हैं वो पूरे के पूरे पैराग्राफ का कॉन्टेक्स्ट समझते हैं। तो that is how hierarchy of data works. तो ये जो आर्किटेक्चर है ये हायरार्की कैप्चर करने में बहुत काम आता है। तो this is the second benefit. And the third benefit is very simple. जब भी आप एक Deep Learning Neural Network का नंबर ऑफ पैरामीटर्स बढ़ाते हो, पैरामीटर्स ही तो बढ़े ना, यहाँ पे आपने additional weights and biases add कर दिए, तो जब भी आप एक Deep Learning Neural Network के पैरामीटर्स बढ़ाते हो तो उसका लर्निंग कैपेबिलिटी बढ़ जाता है। आप ऐसे समझो कि वो डेटा में और ज्यादा माइन्यूट वेरिएशंस को कैप्चर कर सकता है, बशर्ते कि ओवरफिट ना करे। तो इन अ वे आपने मॉडल की कैपेसिटी बढ़ा दी अगर आपने डीप LSTMs use करना शुरू कर दिया। अब आपके डेटा में जो बारीकियां हैं उसको वो और अच्छे से कैप्चर करने की पोजीशन में। इससे दो फायदे होते हैं। पहला, बेटर जनरलाइजेशन, मतलब ओवरफिटिंग, मतलब अगर आपने सफिशिएंट डेटा प्रोवाइड किया तो ओवरफिटिंग नहीं होगा और आपके नए डेटा के ऊपर अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। And the second benefit is कि इवन if आपके इनपुट में वेरिएशंस हैं, एक इनपुट दूसरे इनपुट से बहुत वेरी कर रहा है, तो भी ये आर्किटेक्चर बेटर कैप्चर कर पाएगा। एंड that is why जो ओरिजिनल पेपर है जहां पर इलिया सुट्स्कीवर ने ये आर्किटेक्चर इंट्रोड्यूस किया था, उन लोगों ने भी डीप LSTMs use किए हैं। In fact they have used four layered deep LSTM. यहाँ पर एक और लेयर था उनके आर्किटेक्चर में, राइट। तो दे ऑल्सो रियलाइज्ड कि ये यूज करना will give better results. In fact they have shown it empirically, experimentally कि deep LSTMs were giving better results than single layered LSTMs. So this is improvement number two. एक और बहुत इंटरेस्टिंग इंप्रूवमेंट आप क्या कर सकते हो कि आप encoder में इनपुट प्रोवाइड करते टाइम उसको रिवर्स कर दो। मतलब ये हुआ कि अगर आपको ये इनपुट प्रोवाइड करना है थिंक अबाउट इट, तो रादर देन प्रोवाइडिंग दिस आप प्रोवाइड करोगे इट अबाउट थिंक, और यहाँ पर decoder में जैसा था वैसा ही रहेगा, स्टार्ट सोचो, सोच लो या जो भी था। अब आप बोलोगे कि सीम्स वियर्ड, ऐसा क्यों करेंगे हम? तो इसका आंसर एक बहुत छोटे से पीस ऑफ लॉजिक में छुपा हुआ है कि जनरली होता क्या है कि जैसे जैसे आपको क्या करना है, आपको ट्रांसलेशन करना है, राइट। तो थिंक का कॉरस्पॉन्डिंग ट्रांसलेशन क्या है? सोच, राइट। अभी क्या होता है कि इन अ वे आप अगर देखो तो अगर आप ये तरीके से इनपुट दे रहे हो तो the distance between think and सोचो इज दिस मच, बट अगर आप इस तरीके से इनपुट प्रोवाइड कर रहे हो तो थिंक और सोचो के बीच में कम डिस्टेंस है, राइट। इसका मतलब ग्रेडियंट को प्रोपोगेट करने में कम मेहनत लगेगी, राइट। तो ये बेनिफिट होता है रिवर्स करने का कि जो आपके शुरू वाले वर्ड्स होते हैं वो ज़्यादा क्लोज आ जाते हैं और फिर ज़्यादा अच्छे से आपका मॉडल कॉन्टेक्स्ट पकड़ पाता है। अब आप बोलोगे ये क्या बात हुई, ऐसा करने से फ़ायदा हो रहा है, आई कैन अंडरस्टैंड, बट नुकसान भी तो हो रहा है। हमारे जो लास्ट वाले वर्ड्स हैं वो तो दूर हो गए ना बहुत। पहले इट और लो के बीच में कितना डिस्टेंस था, इतना, अब कितना हो गया, बढ़ गया। तो यहाँ पर क्या है, आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि ये जो ट्रिक है ये हमेशा काम नहीं करता, ये कुछ लैंग्वेज पेयर्स के लिए काम करता है और ऐसे लैंग्वेजेस के लिए ज़्यादा काम करता है जहाँ पे इनिशियल वर्ड्स में ज़्यादा कॉन्टेक्स्ट छुपा होता है, जैसे कि इंग्लिश। तो ओरिजिनल पेपर में भी लोगों ने ये ट्रिक अपनाई थी, वहाँ पर जो ट्रांसलेशन किया गया था वो इंग्लिश टू फ्रेंच किया गया था और वहाँ पे इस ट्रिक ने बहुत इम्प्रूव कर दिया था जो आपका क्वालिटी ऑफ ट्रांसलेशन था। तो this will not work always, but if there are certain language pairs जहाँ पे इनिशियल वर्ड्स में ज़्यादा कॉन्टेक्स्ट है, ज़्यादा हैवी लिफ्टिंग इनिशियल वर्ड्स कर रहे हैं, वहाँ पे रिवर्स करने से कई बार आपका जो ट्रांसलेशन का क्वालिटी है वो इम्प्रूव कर जाता है। So you can try out this trick as well. So guys, अब हमने Encoder Decoder बहुत डिटेल में समझ लिया। अब मैं चाहता हूँ कि आप ये जो ओरिजिनल पेपर है इसको एक बार अच्छे से पढ़ो, और वीडियो ख़त्म करने के पहले आपको मैं एक समरी काइंड ऑफ दे देता हूँ ताकि आपको ये पेपर पढ़ने में आसानी हो जाए। So let me give you some quick pointers about this paper. सबसे पहला पॉइंट है कि जो Encoder Decoder architecture use किया गया इस पेपर में उसको हमने मशीन ट्रांसलेशन के टास्क में अपनाया और उसमें भी इंग्लिश टू फ्रेंच ट्रांसलेशन किया गया, ठीक है। सेकंड, यहाँ पर एक special end of sentence symbol use किया गया, EOS instead of start and end. Third is जो डेटा सेट यूज किया गया उसमें अराउंड 12 मिलियन सेंटेंसेस थे, जिसमें 348 मिलियन फ्रेंच वर्ड्स थे और 304 मिलियन इंग्लिश वर्ड्स थे, और ये एक पब्लिक डेटा सेट है। तो यू कैन सी बहुत बड़े डेटा सेट पे ट्रेन हुआ। वोकैबुलरी की अगर आप बात करो तो जो इनपुट वोकैबुलरी थी इंग्लिश की उसमें 1,60,000 वर्ड्स थे और जो फ्रेंच वोकैबुलरी थी उसमें अराउंड 80,000 वर्ड्स थे। हमारे केस में हम सिर्फ 5 और 7 लेके चल रहे थे, और जो आउट ऑफ जो वोकैबुलरीज प्रेजेंट नहीं थी उनको एक स्पेशल टोकन से रिप्रेजेंट किया गया यूएनके से। फिर यहाँ पर रिवर्सिंग किया गया इनपुट सीक्वेंसेस का, जो मैंने आपको जस्ट समझाया। Next is word embeddings use की गई ऑफ 1000 डायमेंशनल वेक्टर। यहाँ पे इसका जो आउटपुट था, इस एम्बेडिंग लेयर से जो आउटपुट निकला for each time step, it was a 1000 dimensional word.
ठीक है, अगला इज आर्किटेक्चरल डिटेल। सो इन लोगों ने चार लेयर्स यूज किए। यू कैन सी यहाँ पे there are three layers, they used one more layer, और हर लेयर में जो LSTM है उसमें थाउजेंड यूनिट्स थे। ठीक है, lastly they used a softmax function जो हमने भी यूज करके देखा। And the last but the most important part is कि जो परफॉर्मेंस था वो बेसलाइन मॉडल को क्रॉस कर गया था एंड इट वाज 34.81। और जो मेट्रिक यूज किया जाता है ट्रांसलेशन के एफिशिएंसी को चेक करने के लिए वो होता है ब्लू स्कोर। Uh, ये 34.81 था जो उस टाइम के जो बेसलाइन स्टेटिस्टिकल मॉडल था उससे ज़्यादा था। And that is why this paper gained a lot of traction. So now I want कि आप जाओ और एक बार अच्छे से दिल से उस पेपर को स्टडी करो, and I would just promise कि आपको बहुत अच्छे से वो पेपर समझ में आ जाएगा बिकॉज आपने वीडियो अच्छे से देख लिया है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो गाइज तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।